कांग्रेस की आएगी चौवालीस सीटें, नहीं तो मुंडवा दूंगा मुझे। जी हां, ये कहना है राजधानी शिमला के वकील विनय शर्मा का। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव की कल यानी वीरवार को मतगणना होगी और मतगणना के बाद नतीजे घोषित किए जाएंगे। वहीं नतीजों को लेकर हिमाचल की जनता अपने अपने विचार सामने रख रही है। कई लोगों द्वारा बीजेपी के जीतने का अनुमान लगाया जा रहा है तो कई लोगों द्वारा कांग्रेस पार्टी के जीतने का अनुमान भी लगाया जा रहा है। वहीं वकील विनय शर्मा ने पांच मिनट पंद्रह सेकंड के इस वीडियो में नतीजों को लेकर भविष्यवाणी की है, जिसमें उन्होंने कांग्रेस की ज्यादा सीटें आने का दावा किया है। आप भी देखिए ये वीडियो।
नमस्कार दोस्तों, कांग्रेस की कम से कम 45 सीटें आ रही हैं और भाजपा हो सकता है 18 से नीचे रह जाए, पांच छह निर्दलीय भी आ सकते हैं। अगर पूरे हिमाचल को देखें तो सबसे पहले कांगड़ा जिला, कांगड़ा जिला में कम से कम 10 सीटें और मैक्सिमम 12 सीटें। भारतीय जनता पार्टी की इक्का दुक्का सीट कहीं कहीं से आ जाए तो पता नहीं, लेकिन एक निर्दलीय सुलह से उनके जीतने के चांस हैं। हो सकता है होशियार सिंह देहरा से जीत जाएं, लेकिन भाजपा के लिए खाता खोलना भी कांगड़ा जिला में मुश्किल है। कांगड़ा की 10 कम से कम और मैक्सिमम 12 कांग्रेस के लिए आ सकती हैं। सोलन और सिरमौर 10 सीटें यहां से हैं। आप आधी आधी कर दीजिए, पांच पांच। मेरा अनुमान यह है कि 7 सीटें कांग्रेस की आएंगी, लेकिन 5 लगाइए, 10 और 5 15। दो ट्राइबल एरिया की हैं, लाहौल स्पीति और किन्नौर, दोनों सीटें भाजपा हार रही है, तो सीटें हो गई 17। अब आ गया हमीरपुर, ऊना और बिलासपुर, यहां से 14 सीटें हैं। 14 सीटों में से कांग्रेस लगभग 10 सीटें जीत रही है, 14 में से 10, तो कांग्रेस की सीटें हो गई 27। अब आइए मंडी, मंडी से कम से कम 5 और मैक्सिमम 7 सीटें कांग्रेस जीतेगी, 5 लगाइए 32। अब आइए आप शिमला, शिमला की आठ सीटें हैं। आठ में से कम से कम सात सीटें कांग्रेस जीत रही है। तो कितनी हुई? थर्टी नाइन। और ऐसा भी हो सकता है कि आठ की आठ सीटें कांग्रेस जीत जाए, लेकिन हम एक मार्जिन लगा रहे हैं, तो सीटें हो गई थर्टी नाइन। अब बारी आ गई कुल्लू की। कुल्लू की चार सीटें हैं। चार में से तीन सीटें मैक्सिमम और दो सीटें कम से कम कांग्रेस ले जाएगी। थर्टी नाइन और टू फोर्टी वन। अब आ गया चंबा। चंबा से पांच सीटें हैं। पांच में से तीन कंफर्म जो है कांग्रेस जीतेगी। तो एक तरह से चौवालीस, पैंतालीस सीटें जो है कांग्रेस की कंफर्म है और ये सीटें पचास तक भी जा सकती हैं। और अंडर करंट जिस तरह से है इस हिसाब से इससे ऊपर भी जो है ये आंकड़ा जा सकता है। भाजपा मुख्य विपक्षी पार्टी बनेगी। हार के ठीकरे पता नहीं किस किस पर फेंके जाएंगे, लेकिन निर्दलीय जो हैं वो नालागढ़, सुला, देहरा, बंजार, सुंदरनगर, यहां से या हमीरपुर, ये जो हैं इनके अलावा मुझे नहीं लगता कि कोई और कहीं से निर्दलीय जीतकर आ रहा है। निर्दलियों की तीन या चार सीटें आप लगा सकते हैं। निर्दलियों की हवा ज्यादा होती है, लेकिन जीतने के चांस कम होते हैं। अगर चौवालीस से कम सीटें आई तो मैं अपनी मूछें मुड़ा लूंगा। मैं अपनी मूछें मुड़वा लूंगा अगर चौवालीस से कम सीटें आई। पिछली बार मैंने कहा था चार में से चार सीटें जो हैं वो कांग्रेस जीतेगी और चार की चार सीटें जो है वो कांग्रेस पार्टी जीत गई थी। चलिए देखते हैं आठ को क्या होता है। चौवालीस पर चौवालीस से नीचे मूछें कटवा दूंगा। मैं कांग्रेस की जीत की भविष्यवाणी नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूं सीधे सीधे कि चौवालीस सीटें कम से कम कांग्रेस जीत रही है। जय हिंद, जय भारत।